हलदवानी में चुनाफ ड्यूटी में तैनाथ सभी सेक्टर और जोनल मैजिस्ट्रेट की गाड़ियों में तीन दिनों के भीतर जीपीस लगाए जाएंगे निर्वाचन नौडल अधिकारी विशाल मेश्रा ने बताया कि निर्वाचन में जहां एक और कर्मेकों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है तो वहीं मतदान ड्यूटी में लगने वाले करमचारियों के द्वारा पोस्टल वॉलेट के जरिये अपना वोट भी दिया जा रहा है साथी निर्वाचन में लगी सभी अधिकारियों की गाड़ियों में जीपेस ट्राकिंग डिवाइस लगाई जा रही है जिससे की गाड़ियों की लोकेशन का पता चल सके इसके अलावा आट एप्रिल से द्व्यांग वार पचात्तर वर्ष से उपर की उम्र के मत अताताओं का पोस्ट वॉलेट के जरिये वोट जाहल जाएंगे हलदवानी से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट देखे निस्पक्ष व्यवस्तित और पाजरसी मत्दान प्रक्रिया के लिए सभी सेक्टर जोर्रल एफस्टी और एसस्टी की टीमों में की गाड़ियों में जीबियस डिवाइस लगाई जा रही ताकि उनके रियल टाइम मॉनिटरिंग हो से कहां पर हैं और क्या कारवाईय की जारी उसको मॉनिटर किया जा सके इसी के साथ साथ ये भी निर्देश है कि सभी विभाग सभी सेक्टर जोर्रल स्वयम से अपनी जिम्मेदारी से परिवयम विभाग की मदद से इसके अतरिक एक इंपोर्टेंट पॉइंट है कि कल तक 761 कार्मिको के इलेक्षिन डूटी सर्टिफिकेट जाई कर दिये गए थे और कल तक राम नगर जो विदान सभाई उसमें 220 बेलेट हो गए थे और आज का जो डेटा है पोस्टर बेलेट का और EDC का उजलधी आपके साथ सामके अप्डेट करें शेयर कर दिये